Aaj Tak Radio सुनता है सारा जहाँ।
एक्ट ऑफ़ गॉड आपने यह फ्रेज हाल फ़िलहाल में सुना होगा। GST कॉउंसिल की बीते महीने बैठक हुई थी। केंद्र सरकार का राज्यों पर बहुत सारा पैसा बकाया है, उधार है। और सेंटर के पास अभी इतना फंड नहीं है कि वो राज्यों को उसका बकाया पैसा दे सके, उसके नुकसान की भरपाई कर सके। इसी बकाया रकम को ना चुका पाने के कारण को फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने एक्ट ऑफ़ गॉड कहा था। ये तो हुई उस फ्रेज और इसकी हालिया कहानी। लेकिन अब फाइनेंस मिनिस्टर का यही एक्सक्यूज केंद्र सरकार के लिए गले की हड्डी बनता हुआ दिख रहा है और कुछ कंपनियाँ इसी एक्ट ऑफ़ गॉड को पकड़कर सुप्रीम कोर्ट पहुँच गई हैं, जहाँ पहले से लोन मोरेटोरियम पर सुनवाई चल रही है, साथ ही ब्याज पर ब्याज वसूले जाने का मामला लंबित है। तो आखिर कैसे एक्ट ऑफ़ गॉड वाला एक्सक्यूज सरकार के गले में जाकर फंसता दिख रहा है? यहाँ से मामला किस ओर जाएगा और उसका नफा नुकसान किसके खाते आएगा? इस पॉडकास्ट में बात होगी इसी एक्ट ऑफ़ गॉड पर। नमस्कार, मैं हूँ ऋतुराज और इस मामले में लगातार हो रहे डेवलपमेंट्स पर बात करने के लिए मेरे साथ हैं आर्थिक मामलों के जानकार और इंडिया टुडे हिंदी पत्रिका के एडिटर अंशुमान तिवारी। स्वागत है सर आपका इस पॉडकास्ट में।
जी, धन्यवाद।
सर, सबसे पहले यही बताएँ कि इस पूरे लोन मोरेटोरियम, ब्याज पर ब्याज और एनपीए के मामले में क्या अपडेट्स हैं आज की तारीख में? उसके बाद जानेंगे कैसे ये एक्ट ऑफ़ गॉड सरकार के गले में फंसता दिख रहा है।
देखिए, इस इस मामले पे सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में लगातार चल रही है। ये जब मॉरिटोरियम खत्म होने की, दूसरे मॉरिटोरियम के खत्म होने की की तारीख आने वाली थी, उससे पहले ये मामला अदालत में पहुँच गया था और इसे साम, जो छोटे रिटेल कर्ज लेने वाले थे वो लेकर कोर्ट गए थे और उन्होंने मांग की थी कि सर, कि बैंकों को इस बात का आदेश दिया जाना चाहिए कि वो कम से कम ब्याज पर ब्याज तो ना लें, जो यानी जो ब्याज उनको बकाया, जो जो मॉरिटोरियम उनको दिया गया है, यानी जिस कर्ज की वसूली उनसे कुछ समय बाद होगी, उसमें जो इंटरेस्ट लगाएँगे वो ब्याज ब्याज पर ब्याज में कमी करें। सुप्रीम कोर्ट ने इसमें बैंकों से सवाल जवाब किए थे, रिजर्व बैंक से सवाल पूछे थे, सरकार से सवाल पूछे थे। रिजर्व बैंक ने आ, सुप्रीम कोर्ट के इसमें दखल पर आपत्ति की थी, सरकार भी उससे सहमत थी। कल आ, अदालत की सुनवाई में कुछ कुछ खास हुआ और जिसके बाद ये पूरा मामला एक दूसरी तरफ मुड़ता दिखाई दे रहा है। कल अदालत की सुनवाई में ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट के सामने सुनवाई में पावर सेक्टर की कंपनियाँ और रियल एस्टेट कंपनियाँ भी शामिल हो गई। उन्होंने इसमें अपने आप को शामिल किया और उन्होंने ये मांग की कि सुप्रीम कोर्ट ये व्यवस्था दे कि यदि केंद्र सरकार ये कह रही है कि वो फोर्स मेजोर यानी एक्ट ऑफ़ गॉड यानी अप्रत्याशित परिस्थितियों में कारोबार खत्म होने के कारण, GDP टूटने के कारण राज्य सरकारों को नुकसान की भरपाई नहीं कर सकती, तो फिर कंपनियों को भी क्यों नहीं रियायत दी जाए कि वो ब्याज ना पे करें या वो वो ब्याज के भुगतान से उनको छूट दी जाए या, या उसमें रियायत दी जाए। इसके बाद लंबी बहस हुई जिसमें कि अदालत में आ, में आ, जो क्रेडाई है ऑर्गेनाइजेशन रियल एस्टेट डेवलपर्स का, उसकी तरफ़ से कपिल सिब्बल मौजूद थे, आ, बैंकों की तरफ़ से हरीश साल्वे मौजूद थे और इसके साथ सरकार की तरफ़ तरफ़ से अटॉर्नी जनरल मौजूद थे। तो उन्होंने इस पूरी बातचीत में में आ, सुप्रीम कोर्ट ने लगातार ये समझने की कोशिश की और सवाल जवाब पूछने की करने की कोशिश की कि आखिर ये या आखिर सरकार को ऐसा करने में दिक्कत क्या है, आखिर बैंक ऐसा क्यों नहीं कर सकते हैं। बैंक और सरकार का रुख लगातार यह था कि ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, इस एक तरफा फैसले से बैंकिंग उद्योग की सेहत पर पर खराब और बुरा असर पड़ेगा। अंततः सुप्रीम कोर्ट ने बीच का रास्ता निकाला। जब अदालत में सरकार को ये लगा कि सुप्रीम कोर्ट कोई सख्त फैसला ना दे दे तो सरकार ने यह कहा कि हमको समय दिया जाए। सरकार कई सारे प्रस्तावों पर विचार कर रही है रियायत देने के लिए जो कोविड से परेशान उद्यमी उद्योगपति हैं और जो कर्ज लेने वाले हैं। तब तक जो एनपीए अकाउंट है उनको डाउनग्रेड नहीं किया जाएगा, वो उसी स्थिति में बने रहेंगे और सरकार इस मामले में अपना जवाब पेश करेगी। 28 तारीख को इसकी सुनवाई होनी है। एनपीए अकाउंट डाउनग्रेड करने का मतलब ये है कि अगर निर्धारित समय के बाद पैसा वापस नहीं आएगा और कंपनियाँ रिस्ट्रक्चरिंग प्लान का भी हिस्सा नहीं लेंगी तो उनके खाते एनपीए के खातों में चले जाएँगे।
ऐसे तो हम लोग बहुत बार एनपीए को अपने पॉडकास्ट में समझा चुके हैं, आप बता चुके हैं, लेकिन जो नए लोग हैं आर्थिक विषयों को बहुत बारीकी से या गहराई से नहीं समझते हैं, तो एक बहुत छोटे से अगर मैं अगर आप समझा पाए बहुत ही आसान भाषा में कि ये एनपीए होता क्या है।
देखिए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बैंक के वो कर्ज होते हैं जो एक निर्धारित समय के बाद 60 से 90 दिनों और 180 दिनों के अलग अलग क्रम के हिसाब से उनको बांटा जाता है और जिनकी वापसी या वसूली नहीं हो पाती है। सामान्य परिस्थितियों में उनको नॉन परफॉर्मिंग परफॉर्मिंग एसेट्स कहा जाता है और इसके लिए बैंकों में अलग अलग कैटेगरीज हैं जिनको हम S M A zero, S M A one, S M A two कहते हैं। जो तो जिस की उधारी या बकाई जितनी बकायादारी जितनी लंबी होती जाती है उन्हें उस हिसाब से उन कैटेगरीज में डाला जाता है। यह प्रक्रिया कोविड के आने से पहले थी। कोविड के बीच में ये सारी प्रक्रिया रुक गई थी क्योंकि सरकार बैंकों ने सारे तरीके के कर्जों पर, सभी कर्जों पर सभी कर लोगों को मोरेटोरियम की सुविधा दे दी थी कि जो भी चाहे वो आए और बैंक से अपने कर्ज के भुगतान की की वसूली टलवा सकता है। तो पहले तीन महीने के लिए दी गई, फिर दोबारा तीन महीने के लिए दी गई। छह महीने के बाद फिर बैंक के डिसाइड करेंगे कि अब अब कौन सी से कर्जों को पे रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ़र की जाएगी जिसकी स्कीम बन चुकी है, कामत कमेटी की रिपोर्ट जिस पर सिफारिशें दे चुकी है, और कौन से ऐसे खाते हैं जिनमें, जिन्हें हम फंसे हुए कर्जों का या एनपीए का हिस्सा मानेंगे। यह भी स्पष्ट नहीं है क्योंकि कामत कमेटी की रिपोर्ट आने के बाद अब बैंक अपनी अपनी रिस्ट्रक्चरिंग स्कीमें तैयार कर रहे हैं।
सुप्रीम कोर्ट में जो मामला चल रहा है, ये तो शुरू हुआ था छोटे करदाताओं के लिए, हमारे आपके लिए, ब्याज पर ब्याज के लिए। अब इसमें बड़ी कंपनियाँ क्यों घुस रही हैं? मतलब ये किस ओर जा रहा है मामला यहाँ से?
दुविधा यहाँ दो तीन तरीके की दुविधाएँ हैं। कर्ज लेने वालों के लिए बैंक के नियम एक ही जैसे होते हैं, चाहे वो उद्योग उद्योग लेने, औद्योगिक कर्ज लेने वाला हो या वो सामान्य कर्ज लेने वाला हो, क्योंकि उनको जो कर्ज तो एक ही सिस्टम के तहत दिया जाता है। बैंकों की जो पूंजी है, उनके पास जो डिपॉजिटर्स का पैसा जमा है, उसी से वो कर्ज देते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने जब इसमें दखल दिया तो उसके बाद बाद कंपनियों को भी ये बात महसूस हुई कि क्या अगर छोटे कर्जदार रिटेल का कर्ज लेने वालों को सुविधा मिल सकती है तो हमें हमें क्यों नहीं मिलनी चाहिए। लेकिन तब तक ये परिस्थिति नहीं आई थी। सबसे बड़ा दिलचस्प और महत्वपूर्ण मोड़ वहाँ से आया जब केंद्र सरकार ने यह कहा कि वो फोर्स मेजर या एक्ट ऑफ़ गॉड को मान रही है कोविड के तौर पे, और इसके कारण गतिविधियाँ सरकार की गतिविधियाँ ठप हो गई हैं और रेवेन्यूज गिरे हैं। उसके बाद real estate developers supreme court पहुँचे और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से मांग की कि जिस, जिस तर्क के आधार पर केंद्र सरकार अपने आप को एक्ट ऑफ़ गॉड से प्रभावित मान रही है और वो राज्यों को पैसा नहीं दे रही है, वही हमारे ऊपर भी लागू होना चाहिए, वही निजी कंपनियों पर भी लागू होना चाहिए। तो इसके बाद फिर ये मामला पेचीदा और उलझ गया। इसलिए जब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो रही थी तो केंद्र सरकार की तरफ़ से कहा गया कि कि ये, ये इसे दोनों चीज़ों को मिलाना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि इसमें अब बहुत सारी निजी कंपनियाँ, पावर सेक्टर की कंपनियाँ इसका अनड्यू बेनिफिट लेने की कोशिश कर रही हैं, जबकि सरकार उन्हें रियायत देने के लिए और, और सुविधाएँ देने के लिए अलग से तमाम कोशिशें कर रही है, उनकी लोन रिस्ट्रक्चरिंग के लिए, उन्हें और तरह तरीके की मदद देने के लिए। सुप्रीम कोर्ट अभी इस सवाल के जवाब पर पर राज़ी नहीं हुआ है। लेकिन अगर ये, अगर एक्ट ऑफ़ गॉड या फोर्स मेजोर का मामला अदालत में स्थापित हो जाता है तो इसके कॉन्सिक्वेंसेज, इसके असर काफ़ी बड़े होंगे, क्योंकि पहले से ही बहुत सारी कंपनियाँ अलग-अलग जगह लिटिगेशन में हैं जहाँ उन्होंने अपने अनुबंधों में फोर्स मेजोर के या एक्ट ऑफ़ गॉड के क्लास के तहत अपने सप्लायरों को या जहाँ उन्होंने किराए पर सामान ले रखा है या ज़मीन ले रखी है, उन्हें भुगतान करने से मना कर दिया है। और ऐसे कई सारे विवाद रिटेल कंपनियों और शॉपिंग मॉल वालों के बीच में, थिएटर और शॉपिंग मॉल वालों के बीच में शुरू हो चुके हैं। इस बीच में यह घटनाक्रम शुरू होना सिर्फ़ बैंक कर्ज के लिहाज से ही महत्वपूर्ण नहीं है कि बैंक कर्ज के मामले में, में की परिस्थिति के मामले में, में लोगों को ब्याज भुगतान करने से छूट दी जाए या ना दी जाए, ये इसे ही केवल निर्धारित नहीं करेगा, बल्कि सुप्रीम कोर्ट क्या निर्धारित करता है उसका असर और भी बहुत सारे अनुबंधों पर आएगा जो कि कर्ज से बाहर के हैं।
अंशुमान सर, यहाँ रुकेंगे एक बिल्कुल छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद जब लौटेंगे तो हमारा जो मूल सवाल है कि कैसे एक्ट ऑफ़ गॉड सरकार के गले में फंसता दिख रहा है, उस पर बात करेंगे।
सुबह सुबह ऐसा लगता है कि सबकी गाड़ी छूट रही है, लेकिन न्यूज भी तो मिस हो रही है। स्कूल, कॉलेज या ऑफिस की पूरी तैयारी तो हो जाती है, मगर देश दुनिया की अपडेट्स ले पाते हैं क्या? तो आपकी प्रॉब्लम का स्मार्ट सॉल्यूशन ये है कि अपनी सुबह की शुरुआत आप Aaj Tak Radio के साथ कीजिए। कल क्या हुआ और आज क्या हो सकता है, सटीक एनालिसिस, पहले बड़ी खबरें और फिर अखबारों के चुनिंदा मोती। यह है सुबह का खबरनामा, आज का दिन, मेरे यानी नितिन ठाकुर के साथ।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद। तो सर हम लौटे हैं ब्रेक के बाद और हमारा अब जो फोकस वाला सवाल है वो यही था कि कैसे ये एक्ट ऑफ़ गॉड जो है वो सरकार के गले में फंसता हुआ दिख रहा है। कैसे अब यहाँ से सरकार के लिए ये एक्ट ऑफ़ गॉड वाला जो मुहावरा था वो एक मुश्किल खड़ी करता हुआ नजर आ रहा है।
आ, सरकार की तरफ से कल अदालत में कहा गया, सुप्रीम कोर्ट से अपील की गई कि को वो एक तरफा कोई आदेश पारित ना करें, क्योंकि इसका असर आ, काफी सारे कारोबारों पर और सरकार के कामकाज पर न, पर न, काफी गहरा नकारात्मक असर होगा। सरकार की तरफ से यह भी कहा गया कि ये इस लिटिगेशन का या इस मामले का फायदा उठाने की कोशिश कई सारी कंपनियां कर रही हैं। अब यहाँ से, से सुप्रीम कोर्ट और सरकार के बीच का मामला है। अगर सुप्रीम कोर्ट निजी कंपनियों की या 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 जो कर्ज लेने वाले छोटे लोग हैं उनकी दलील मानता है और उनके लिए ब्याज पर ब्याज में रियायत या सिफारिश की सिफारिश की बात करता है या स्वीकार करता है, तो परोक्ष रूप से शायद वो ये मान रहा होगा कि एक अप्रत्याशित परिस्थिति पैदा हुई जिसके कारण औद्योगिक और कारोबारी गतिविधियां ठप हो गई और उसका लाभ उसके उसके उसमें इन्हें सहायता मिलनी चाहिए। तो वो बात केंद्र सरकार के एक्ट ऑफ़ गॉड के तर्क के बराबर बैठती है। लेकिन दिक्कत यही है कि केंद्र सरकार ने ये इसकी इसकी सूचना या इस, इस तर्क का सहारा राज्यों को GST में मिलने वाले हिस्से को ट्रांसफर ना करने के लिए लिया था। लेकिन अगर ये स्थापित होता है तो बहुत सारी गतिविधियां दो कंपनियों के बीच जो काम कारोबार है उस पर भी इसका असर पड़ेगा। एक कंपनी दूसरे कंपनी से कह सकती है कि एक्ट ऑफ़ गॉड है, किसी को किसी को आपका भुगतान करना है तो वह मानेगा कि एक्ट ऑफ़ गॉड है। तो ये मामला थोड़ा पेचीदा और काफी कॉम्प्लिकेशन वाला हो गया और इसीलिए सरकार ने कल ज्यादा मामला आगे ना बढ़ाते हुए सुप्रीम कोर्ट से यह मांग लिया कि जो कर्ज के अकाउंट अभी हैं उनमें यथास्थिति बनी रहेगी। अब यहां से अदालत किस दिशा में ले जाती है, अदालत इसे एक्ट ऑफ़ गॉड मानती है या इसे किसी दूसरे सिस्टम के तहत प्रभाव परिभाषित करके रियायत देती है, ये हमें अदालत की अगली सुनवाई में पता चलेगा।
तो अब इस मामले का भविष्य क्या होने वाला है, आगे ये किस ओर जाता दिख रहा है, क्या होने की संभावना है?
देखिए, दो तीन अलग अलग सवाल है। पहला सवाल तो यह है कि शायद केंद्र सरकार 28 तारीख को जब अदालत इस पर सुनवाई करेगी तब तक केंद्र सरकार वहां जाकर ये बताएगी कि पहले हमने मोरेटोरियम दिया था और उसके बाद कामत कमेटी की सिफारिशों के आधार पर एक बड़ी रिस्ट्रक्चरिंग स्कीम लाई, लोन की रिस्ट्रक्चरिंग स्कीम लाई गई है, जिसमें कि छोटे उद्योगपति, बड़े उद्योगपति, जो सामान्य कर, कर्ज लेने वाले लोग हैं, सारे लोग शामिल हैं। और उन्हें बैंकों से ये कहा गया है कि उन्हें एक मुश्त रिस्ट्रक्चरिंग की जाए, यानी उनके कर्ज कर्ज का भुगतान थोड़े समय के लिए टाल दिया जाए। बैंक के ऊपर है कि वो भुगतान कितने समय के लिए टालता है, छह महीने, एक साल के लिए। केंद्र सरकार की तरफ़ से शायद वो स्कीम अदालत के सामने रखी जाएगी ताकि अदालत को यह बताया जा सके कि सरकार संवेदनशील है, वो इस परिस्थितियों को समझ रही है और जो मौजूदा नियम और व्यवस्थाएँ हैं उनके तहत उनका समाधान निकाला जा रहा है। इस पर कोई एक तरफा फैसला नहीं किया जा सकता। इसके बाद अगर सुप्रीम कोर्ट इस इस पूरी व्यवस्था से सहमत होता है तो शायद वो इस व्यवस्था में जाने की सलाह देगा, लेकिन जो बुनियादी मामला है वो वहीं टंगा रहेगा कि ब्याज पर ब्याज लिया जाना चाहिए कि नहीं लिया जाना चाहिए। और अगर सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि इस स्कीम के बाद भी ब्याज पर ब्याज नहीं लिया जाना चाहिए, मतलब रिस्ट्रक्चरिंग स्कीम में भी भी केवल भुगतान टलता है कि आपको छह महीने के बजाय एक साल भर में भुगतान करना करना है, अपने लोन के कुछ किश्तों को, को एडजस्ट कराना है, पर ब्याज का मसला क्या होगा? क्या सुप्रीम कोर्ट सीधे ब्याज के मामले में दखल देगा जो उसका अधिकार क्षेत्र नहीं है? जैसा कि आरबीआई कहता है कि ब्याज तय करने का अधिकार बैंकों को है कि बैंक अपनी लागत के हिसाब से, अपने फंड्स की लागत के हिसाब से, अपनी पूंजी की लागत के हिसाब से, अपने डिपॉजिटर्स को जो रिटर्न देते हैं उसके आधार पर ब्याज तय करते हैं। तो अगर सुप्रीम कोर्ट ब्याज के पूरे मामले में दखल करता है तो इसका एक बड़ा असर बैंकिंग सिस्टम पर पड़ेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ये बताएगा कि ब्याज कैसे निर्धारित किया जाए और ब्याज पर ब्याज या पेनल्टी लगाई जाए या नहीं लगाई जाए, पहली चीज। दूसरी चीज ये कि इस दखल को इस, को, को इस दखल के साथ क्या सुप्रीम कोर्ट ये मानेगा कि ये अप्रत्याशित परिस्थिति है, यानी वही है जो एक्ट ऑफ़ गॉड है जिसको सरकार ने कहा है, क्या सुप्रीम कोर्ट उसको मानेगा? मानेगा तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत सारे और कारोबारियों पर, निजी कंपनियों पर और बहुत सारी चीजों पर होंगे। और तीसरी बड़ी चीज ये है कि इसके बाद बैंकों की परिस्थिति क्या बनेगी। बैंक जो बुरी तरह परेशान है, जिनके बड़े पैमाने पर लोन, अभी कामत कमेटी की रिपोर्ट ने बताया कि बैंकों के बहत्तर परसेंट के आसपास लोन कोविड से हिट है, हैं, तो वो बैंक जो किसी तरीके से इससे से निकलने की कोशिश कर रहे थे, छटपटा रहे थे, उनके ऊपर ये पूरा जो लिटिगेशन है, जो कानूनी विवाद शुरू हुआ है, इसका उनकी प्रॉफिट प्रॉफिटेबिलिटी पे क्या असर पड़ेगा, उनकी कितनी पूंजी डूबेगी और कैसे वो इस शॉक को झेल पाएँगे, ये आगे देखना होगा। और इस लिहाज से ये पूरा का पूरा मामला भारत में बैंकिंग और Economy Economy सेक्टर के लिए के लिए के लिए काफी काफी बड़ा और काफी काफी महत्वपूर्ण मामला होने वाला है, जिस पर शायद हम इस महीने के अंत तक कोई फैसला होते देखेंगे।
शुक्रिया Anshuman sir. Act of God और इसके आसपास आर्थिक जगत में क्या सब घूम रहा है, उसे बहुत ही आसान भाषा में समझाने के लिए। कैसा लगा आपको हमारा यह पॉडकास्ट? कोई सुझाव हो या कोई शिकायत तो लिख भेजिए हमें रेडियो एट आज तक डॉट कॉम पर। शुक्रिया।